नमस्ते सदावत्सले मातृभूमि। आज हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं नेपाल की। नेपाल में के पी शर्मा ओली जब से प्रधानमंत्री बने हैं तब से वो भारत के विरुद्ध कुछ कुछ कहते ही रहते हैं। हालांकि कम्युनिस्ट पार्टियां जो कि कभी प्रचंड के नेतृत्व में खड़ी हुई थीं, उन्होंने भी भारत को लेकर ही वहाँ एक विद्रोह किया था और उस विद्रोह में राजा को परास्त किया था, राजा को अपना पद छोड़ना पड़ा था। इवन बाद में जब संविधान बना तो भी कम्युनिस्ट पार्टियों ने राजा को नॉमिनल हेड मानने से भी मना कर दिया था। ये सब कुछ जो बैकग्राउंड में चला इन कम्युनिस्ट पार्टियों के द्वारा, वो चला भारत के विरुद्ध। कभी मैं नेपाल के बहुत सारे लोगों से जब मेरी चर्चाएं हुई तो उन्होंने, आज से मैं पंद्रह साल पुरानी बात बता रहा हूँ, तो उस समय कम्युनिस्ट पार्टी के प्रभाव में लोग मेरे से ये कहते कि भारत ने बहुत सारी लैंड नेपाल की कब्जा करके रखी है। ये बात राजा के विरुद्ध जो आंदोलन हुए उस आंदोलन का ग्राउंड ही ये बना था कि आप रामायण पढ़कर देख लीजिए और इस उस रामायण में आपको ये मिल जाएगा कि आ, कहाँ पर राज्य, कितना राज्य जनक का था और कितना राज्य अयोध्या का था। उनका ऐसा मानना था कि सरयू नदी के उस तरफ अयोध्या और सरयू के इस तरफ जनक राज की नगरी थी जिसको मिथिला कहते थे। इसलिए ये जो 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 भारत है, भारत ने जो नेपाल का इस समय का बॉर्डर है वहाँ पर भारत है, तो इसका मतलब कि वो भूमि कब्जा करके रखी। और चूंकि नेपाल कभी गुलाम नहीं हुआ इसलिए नेपाल के राजा की भूमि भारत ने दबा कर रखी, ऐसा समझाकर उनमें रामायण के उद्धरण दिए गए, उनमें बहुत सारी बातें प्रोपेगेंडा फैलाया गया और कुल मिलाकर भारत के विरुद्ध में एक जन आंदोलन खड़ा किया गया और उसका परिणाम ये निकला कि राजा को अपने पद से जाना पड़ा। कारण ये भी था कि जो राजा वहाँ के हैं उन राजाओं का भारत के साथ अच्छा संबंध रहा है और भारत के राजाओं में उनकी रोटी बेटी का संबंध रहा। इसलिए ये स्वाभाविक था कि राजा को पलटना है, कम्युनिस्टों को अगर सत्ता में आना है और चाइना को प्रभाव में रहना है तो फिर भारत और राजा दोनों के विरुद्ध ही काम करना पड़ेगा। लेकिन केपी शर्मा ओली या उनके जो पूर्व में वहाँ के प्रधानमंत्री कम्युनिस्ट पार्टी से खासतौर से रहे, उन पार्टियों ने एक बहुत बड़ी भूल की। उस भूल का परिणाम ये निकला कि अब चुनाव जो होने जा रहा है नेपाल में, उस चुनाव में केपी शर्मा ओली की पार्टी, कम्युनिस्ट पार्टियां आपस में लड़ गईं, बहुत सारे विद्रोह हो गए और उन सबको ये समझ में आ गया कि बिना भारत के नेपाल चल नहीं सकता। अगर नेपाल को बिना भारत के चलाने का प्रयास किया गया या भारत के विरुद्ध अब ज़्यादा दिनों तक चलाया गया तो फिर समस्या खड़ी हो जाएगी। मैं आपको बताऊं, कि नेपाल जो है वो भारत का एक प्रोटेक्टोरेट स्टेट है। प्रोटेक्टोरेट स्टेट कहते हैं जिनके एक्सटर्नल अफेयर्स की या जिनकी सिक्योरिटी की जिम्मेवारी किसी दूसरे स्टेट की होती है और जिस स्टेट की उसकी सिक्योरिटी की जिम्मेवारी रहती है वो एक प्रोटेक्टोरेट स्टेट कहा जाता है। लाइक भूटान एक प्रोटेक्टोरेट स्टेट है आज भी, कंट्री कह लीजिए, कंट्री है आज भी। सिक्किम कभी प्रोटेक्टोरेट स्टेट हुआ करता था भारत का, श्रीलंका कभी प्रोटेक्टोरेट स्टेट भारत का हुआ करता था, तिब्बत कभी प्रोटेक्टोरेट स्टेट भारत का हुआ करता था और नेपाल कभी प्रोटेक्टोरेट स्टेट भारत का हुआ करता था। भारत से मतलब जब ब्रिटिश गवर्नमेंट यहाँ पर बैठी हुई थी तब भी ये प्रोटेक्टोरेट स्टेट की तरह थे कि इनके प्रोटेक्शन की जिम्मेदारी भारत की है। अगर चीन उधर से आता है या समुद्र के रास्ते कोई हमला लंका पर करता है तो वो भारत होगा जो तुमको बचाएगा। उसके एवज में कुछ ट्रीटियां होती थीं और भारत को ऑबलाइज करना पड़ता था। यही कारण था कि जो प्रोटेक्टोरेट स्टेट हुआ करते थे उन प्रोटेक्टोरेट स्टेट के जो सेनापति होता था उस सेनापति को दूसरे देश के ऑनरेबल ऑनरेरी सेनापति का दर्जा भी दिया जाता था और इस देश के ऑनरेरी सेनापति का दर्जा उस देश को दिया जाता है। जैसे भारत के जो सेनापति हैं वो ऑनरेरी सेनापति नेपाल के होते हैं। ये परंपरा आज भी जारी है। केवल उसका कारण ये है कि आप एक स्वतंत्र राज्य ज़रूर हैं लेकिन आपके एक्सटर्नल अफेयर की जिम्मेदारी भारत सरकार की है। दुर्भाग्य से जब भारत और भारत स्वतंत्र हुआ तो नेपाल के राजा ने, ऐसा लोग कहते हैं कि नेपाल के राजा ने नेहरू जी से कहा कि हम भारत भारत में मिलना चाहते हैं। तब नेहरू जी ने कहा कि नहीं, तुम स्वतंत्र रहो और बफर स्टेट बनाकर रखो। यही कारण था कि उस समय भूटान, सिक्किम और तिब्बत इन सभी को बफर स्टेट बनाने का प्रयास नेहरू जी ने किया। इसी क्रम में वो जम्मू कश्मीर को भी एक बफर स्टेट बनाना चाहते थे। उनको लगता था कि बड़े कंट्री जो अगल बगल के हैं उनके बीच में छोटे-छोटे कंट्री अगर डालोगे तो हमको सेना की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, इसीलिए वो नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट चलाते थे। और यही कारण था कि नेहरू ने कभी उस समय डिफेंस पर चिंता नहीं की और ना ही डिफेंस की कभी तैयारी की। परिणाम ये निकला कि तिब्बत पर चीन ने हमला कर दिया और तिब्बत की सिक्योरिटी की जिम्मेवारी भारत की थी और नेहरू को लगा था कि इसकी सिक्योरिटी की छोड़ दीजिए, हमको सिक्योरिटी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि इतना थोड़ी ना कोई कंट्री कर लेगा कि वो एक स्टेट को ही हड़प जाए। नेहरू वहाँ पर ऐसा कहते तो भारत में भी उस समय ये बात उठती कि आप तो नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट के पार्ट होंगे। आपको याद होगा कि अटल बिहारी वाजपेयी ने लोकसभा में ये कहा कि आप नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट के पार्ट होंगे, लेकिन चीन विस्तारवादी नहीं है, ये कैसे कहा जा, वो ये कैसे कहा जा सकता है, इसलिए चीन तुम पर हमला करेगा तो उसके डिफेंस के लिए तो हमको तैयारी करनी ही होगी। आपको याद होगा कि नेहरू ने कहा था कि अभी तुम बच्चे हो, अभी तुम अंतर्राष्ट्रीय पॉलिटिक्स नहीं जानते।
तुम बच्चे हो, तुमको बैठ जाना चाहिए। पार्लियामेंट में ये बात कही तो उस समय अटल बिहारी वाजपेयी जी ने जवाब दिया था कि मैं बच्चा ज़रूर हूँ लेकिन मैं मूर्ख नहीं हूँ। मुझे दिख रहा है कि चीन विस्तारवादी है और चीन में जब से कम्युनिस्ट शासन आया है उसके बाद चीन हमारे हिस्सों पर ही हमला करेगा। नेहरू ने उस समय भी बात नहीं मानी, तो परिणाम हमने बासठ के युद्ध में देखा। पहले उन्होंने तिब्बत पर कब्जा किया और उसके बाद उन्होंने क्लेम कर दिया कि लद्दाख का हिस्सा और अरुणाचल का हिस्सा उनका है। ये सब कम्युनिस्टों की पॉलिसियां रही हैं और बीच में बफर स्टेट की पॉलिसी उस समय नेहरू ने बनाई थी। उनको लगता था कि जब बफर स्टेट रहेंगे तो हम सुरक्षित रहेंगे। इन बफर स्टेटों में ही नेपाल भी था, जबकि नेपाल का राजा भारत के साथ एक कोलैबोरेशन चाहता था, लेकिन वो प्रोटेक्टेड स्टेट भी बना भी रहा और नेहरू और उनके जो उत्तराधिकारी थे उन्होंने नेपाल का बहुत संरक्षण भी नहीं किया। लेकिन नेपाल का राजा सदैव भारत की तरफ इंक्लाइंड रहा, चाहे वो कोई भी रहा हो। कम्युनिस्टों ने राजा को हटाने के लिए इसी पॉलिसी का इस्तेमाल करते हुए राजा को देश से परे दिखाया और नतीजा निकला कि राजा को अपने पद से जाना पड़ा और कम्युनिस्टों ने कब्जा कर लिया। जैसे तैसे वहाँ सरकार बनी और सरकार बनने के बाद कम्युनिस्टों ने सदैव भारत विरोधी नीतियाँ वहाँ पर अपनाई और भारत विरोधी नीतियाँ अपनाते हुए वो चीन के पाले में जाते दिखाई दिए। ये सब ने देखा कि केपी शर्मा ओली कितनी भूभाग चीन के कब्जे में दे चुके हैं और कितना चीन उन पर कब्जा कर चुका है। उनके बीच में जो समझौते हैं जिसमें छिहत्तर पिलर लगाए गए थे, उन पिलरों को भी पहले चीन उखाड़ता है और उखाड़ने के बाद उनको लगने नहीं देता और फिर आगे बढ़कर कुछ गांव में कब्जा कर कर अपनी बिल्डिंगें बना लेता है। मैंने उस दिन भी अभी कुछ दिन पहले ही बताया था कि बत्तीस पिलर उखाड़कर चीन घुस आया है और वहाँ पर जब नेपाल ने वहाँ पिलर को दोबारा लगाने का प्रयास किया तो उन्होंने कहा कि ये डिस्प्यूटेड टेरिटरी है, इस टेरिटरी पर तुम ये पिलर नहीं लगा सकते जब तक कि नेपाल सरकार से हमारी बात ना हो जाए। इससे पहले पिछले ही वर्ष वो एक पूरे के पूरे गांव और उसके क्षेत्र का एरिया वो हड़प चुके हैं, आज वहाँ पर बिल्डिंगें बनी हुई हैं। परिणाम ये सब कुछ जो कम्युनिस्टों ने नेपाल के हिंदुओं को भड़काकर ने, नेपाल के राजा को पदच्युत करवाया, लेकिन जिस प्रकार केपी शर्मा ओली चीन की गोद में बैठे और चीन की गोद में बैठने के बाद ज़मीनें वहां से कब्जा करवाईं, उससे नेपाल की जनता को बिल्कुल साफ संदेश गया। नेपाल की जनता जो पूर्ण रूप से भारत पर, मैं ये कहूँ कि मोर देन 50% आबादी नेपाल की भारत पर डिपेंडेंट है और हमारे यहाँ नेपाल और भारत में आने जाने के लिए वीज़े की ज़रूरत नहीं पड़ती, सिर्फ बॉर्डर पर नोटिंग करवानी होती है। ऐसी व्यवस्था हमारी उनकी रही है क्योंकि वो प्रोटेक्टरेट स्टेट था। यही ऐसी ही प्रोटेक्टरेट स्टेट कभी, जैसे मैंने कहा तिब्बत हुआ करता था, तो तिब्बत के लोग जिस समय चीन ने उन पर हमला किया तो तिब्बत के लोग, लामा परिवार पूरा का पूरा हिंदुस्तान के हिमाचल में शिफ्ट हो गया और आज भी वो वहीं पर रहता है। बहुत जगह तिब्बत कॉलोनियाँ देश भर में बनी हुई हैं। क्यों? क्योंकि उस समय उनसे भी बॉर्डर पर आने जाने के लिए हमको परमिट चाहिए होता था, ना कि वीज़ा। ऐसा ही सिक्किम के साथ था, ऐसा ही भूटान के साथ भी था। लेकिन दुर्भाग्य यह है कि तिब्बत हमारे हाथ से जा चुका है और नेपाल में वो प्रोसेस चल रहा है। विवाद तब ज़्यादा बढ़ा के पी शर्मा ओली से जब भारत के रक्षा मंत्री ने B R O, border road organisation, जो गलवान को लेकर भी, जिसके गलवान में भी वही इशू उठा था कि बी आर ओ अपनी चौड़ी रोडें बनाकर और चीन से लड़ने के लिए चीन के प्रति अपनी डिफेंस तैयार कर रहा है। उसी क्रम में गलवान में चीन ने इशू खड़ा किया, क्योंकि अगर परमानेंट रोडें बन जाएंगी, परमानेंट स्ट्रक्चर बन जाएगा, तो फिर जो उन्नीस सौ मुझे लगता है सैंतालीस में ही बन जाना चाहिए था, अगर बन जाएगा तो चीन की हड़प नीति, चीन जो अपने हिसाब से बढ़ना चाहता है वो नहीं हो पाएगा। उसी क्रम में बी आर ओ ने लिपुलेख तक, धारचूला, उत्तराखंड के धारचूला से लिपुलेख तक का मार्ग 80 किलोमीटर की एक रोड का इनॉग्रेशन किया। आपको याद होगा कि कैलाश मानसरोवर की यात्रा के लिए हमारे यहाँ जो सबसे सुलभ मार्ग है, जब तक आ, अरुणाचल से मार्ग नहीं खुला था, यानी कि वाजपेयी सरकार के समय पर जिस समय मार्ग खोला गया था, वो मार्ग अगर नहीं खुला था तो हमारे यहाँ कैलाश मानसरोवर की यात्रा का जो आसानी से मार्ग था, जब तिब्बत हमारा प्रोटेक्टरेट स्टेट था तो फिर हम लिपुलेख मार्ग से वहाँ जाते थे। संसार की सबसे पुरानी यात्रा और धर्म यात्रा अगर कोई होती थी तो वो गंगा जी से शुरू होकर और कैलाश मानसरोवर तक जाती थी। गंगा जी कहाँ से शुरू होती हैं? गंगा जी के दोआब, जो कि आज के आधुनिक फर्रुखाबाद जिले में, जिसको पांचाल जिला कहा जाता था, पांचालों की नगरी कहा जाता था, और जहाँ पर महाभारत की गणना रचना हुई, जहाँ से जहाँ के सेनापति ने महाभारत में पांडवों की तरफ से पूरे युद्ध में सेनापति का रोल किया, यानी कि सेनापति के रोल पर रहा, ऐसा पांचाल देश जिसकी राजधानी काम्पिल्य, जो आज का फर्रुखाबाद है, वहाँ पर हुआ करती थी। वहाँ से संसार की सबसे पुरानी यात्रा शुरू होती थी, जो महाकाल से शुरू होकर और होते हुए फर्रुखाबाद से पर यात्रा, फर्रुखाबाद से लैंड खत्म होती थी और फर्रुखाबाद के बाद वो सब जंगलात हुआ करते थे, तो वहाँ पर गंगा स्नान करने के बाद यात्रा शुरू होती थी। इसलिए फर्रुखाबाद के उस स्थान को स्वर्गद्वारी भी कहा जाता था। ये यात्रा एंशिएंट टाइम से होती चली आ रही है, यानी कि संसार की सबसे पुरानी, जब महादेव की, की के विषय में कहा गया और वो कैलाश पर रहते थे तो वो यात्रा वहाँ से शुरू होती। वो यहाँ से जाते हुए धारचूला और धारचूला से जाकर लिपुलेख और लिपुलेख से तिब्बत में एंट्री मारते हैं और तिब्बत के रास्ते से हम मानसरोवर जाते थे। मानसरोवर में जब तिब्बत और चीन की संयुक्त सेनाओं के साथ जम्मू कश्मीर के महाराजा का युद्ध हुआ, तो उसमें चुशूल ट्रीटी हुई। जब महाराजा ने उनको हराया, जम्मू कश्मीर के शासक ने उनको हराया, तो इन दोनों ने ये स्वीकार किया कि भारत की जो टेरिटरी है वो मानसरोवर के इधर है और मानसरोवर के उधर तिब्बत और चीन है। यानी कि वो जो आज चीन के कब्जे में बहुत बड़ी 200 किलोमीटर की लगभग लैंड है, वो लैंड चुशूल की ट्रीटी के अनुसार 1835 की, वो चुशूल की ट्रीटी के अनुसार वो लैंड भारत की लैंड मानी गई। अब उस लैंड पर नेपाल बगल में बैठा हुआ है, क्योंकि नेपाल के बीच से, नेपाल के बगल से निकल कर जाती है। तो अब वो जो काला पानी का क्षेत्र है, जो रोड इन्होंने बीआरओ ने बनाने की कोशिश की कि भाई हम कैलाश मानसरोवर के लिए हम बॉर्डर पर रोड बनाएंगे, वहाँ पर केपी शर्मा ओली ने एक डिस्प्यूट खड़ा किया और डिस्प्यूट इतना बड़ा खड़ा किया कि उन्होंने उस पर यह कहना शुरू कर दिया कि ये लैंड तो एंशिएंट टाइम से नेपाल की थी, जबकि नेपाल का जो नक्शा बना हुआ है, नक्शा से मतलब कोई आज का एक दिन का दो दिन का नक्शा नहीं है, जो हज़ारों वर्ष से नेपाल का नक्शा है और आज़ादी के बाद भी नेपाल का वही नक्शा रहा, उस नक्शे के अनुसार वो लैंड कभी भी नेपाल की नहीं रही। जबकि नेपाल के पास भारत की बहुत ज़्यादा भूमि है। ऐसा कहा जाता है कि काली नदी के ऊपर जो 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 के नीचे की जो लैंड है वो उस समय जब भारत में अठारह सत्तावन का युद्ध चल रहा था और उसके बाद के जो मूवमेंट चले, उन मूवमेंटों में 1906 के 1905 का जो मूवमेंट भारत में चला, जो तिलक ने छेड़ा था, उसमें नेपाल के द्वारा अंग्रेज़ों का साथ दिया गया उसको कुचलने के लिए। क्यों? क्योंकि नेपाल का वो बॉर्डर जो बिहार और बंग, बंगाल के के तरफ लगता है, वहाँ पर ही मूवमेंट बहुत चरम पर था। बंगाल, बिहार, UTTER PRADEsh, ये चरम मूवमेंट का चरम स्थान हुआ करता था बंग भंग आंदोलन में। तो जब नेपाल ने अंग्रेज़ों का साथ दिया तो अंग्रेज़ों ने काली नदी के इधर की वो जो लैंड जो आज नेपाल के कब्र, कब, कब्जे में है, जो मधेसी लैंड कही जाती है, वो लैंड नेपाल को यूज़ करने के लिए दे दी। 1910 की उस ट्रीटी में नेपाल 1910 में वो नेपाल को ग्रांट कर दी गई और या नेपाल के कब्जे में चली गई, और तब से 1947 तक वो नेपाल के कब्जे में थी। 1947 के बाद भारत सरकार ने नेपाल के साथ जो नए एग्रीमेंट किए, उन एग्रीमेंटों में ये कहा गया कि जो नेपाल के पास आज की तारीख में लैंड है, वो लैंड नेपाल, वो हमारा समझौता कंटिन्यू रहेगा, क्योंकि कंटिन्यूएशन 1947 की भारत सरकार अंग्रेज़ों का कंटिन्यूएशन ही था। वो कोई बहुत बड़ी स्वतंत्रता या हमको आज़ादी नहीं मिल गई थी, हम अपने विचारों की आज़ादी लेकर नहीं उतर पाए थे। यही कारण है कि वो उस समय आ, हमने वो समझौता मान लिया। उस समझौते के अनुसार भी ये जो लिपुलेख का क्षेत्र है, जिसको काला पानी और दूसरा क्षेत्र कहा गया, वो उस समझौते के अनुसार भी भारत के पास है और भारत की मधेशी लैंड उनके पास है। इसीलिए मधेशियों को नेपाल के जो पहाड़ी लोग हैं वो अपने यहाँ वो वो हक नहीं देना चाहते, क्योंकि उनका मानना है कि ये ये हिंदुस्तान के लोग हैं, ये ओरिजिनल पहाड़ी लोग नहीं है। अब वो हिंदुस्तान के लोग मधेश लैंड पर पहुंचे कैसे? क्योंकि वो लैंड अंग्रेजों ने उनको दे दी थी, इसलिए वो उस लैंड पर वो आ, हिंदुस्तान के लोग या मधेशी जिनको वो कहते हैं, मधेशी लोग बसे हुए हैं, मधेशियों के लीडर्स वहाँ बसे हुए हैं। इसलिए कॉन्स्टिट्यूशन में भी मधेशियों को सेकंड दर्जे का नागरिक माना गया और उनके अधिकार छीने गए नेपाल में। तो जब इतना सब कुछ है तो अगर केपी शर्मा ओली ये चाहते थे कि वो लैंड, वो जो काला पानी है, वो कहते हैं कि ये एंशिएंट टाइम पे मेरे पास है, तो फिर उनको 1910 की ट्रीटी से पहले 1910 में जो ज़मीन ग्रांट की गई, उस उन्नीस सौ ट्रीटी नहीं हुई, वो ज़मीन अंग्रेज़ों ने एवं ही ग्रांट कर दी थी, उसका कोई डॉक्यूमेंट नहीं है। तो 1910 में जो अंग्रेज़ों ने ज़मीन ग्रांट कर दी थी, उस ज़मीन को वापस देना चाहिए और मधेशियों को भी भारत को दे देना चाहिए अगर ऐसा। लेकिन भारत चूंकि नेपाल को अपना छोटा बच्चा मानता है, अपना छोटा भाई मानता है और हमारा हमारा ही काम उनको प्रोटेक्ट करने का है, इसलिए भारत ने कभी भी ऐसा दुस्साहस, ऐसा कार्य नहीं किया जिससे कि नेपाल को कष्ट हो। किंतु कम्युनिस्ट शासन में नेपाल, वो जो बीआरओ की रोड बन रही थी, वो उस पर चीन के प्रभाव में कि कहीं ऐसा ना हो तिब्बत का वो रास्ता, भारत जब शक्तिशाली होगा तो भारत उधर से आकर कैलाश मानसरोवर तक जाएगा और कैलाश मानसरोवर तक कैलाश रेंज पर कब्जा करेगा। गलवान के समय पर भी हमने कैलाश रेंज पर के बहुत बड़े हिस्से पर जो उधर लद्दाख से जाता है उस पर कब्जा कर ही लिया था। और अभी अगर लिपुलेख मार्ग भी ओपन हो जाएगा तो फिर यहाँ लिपुलेख से जो मानसरोवर के लिए रास्ता जाता है तो पूरा क्षेत्र जो चुशूल की ट्रीटी के अनुसार है वो पूरा क्षेत्र एंशिएंट टाइम का भारत के पास आ जाएगा और कैलाश मानसरोवर भी भारत के पास चला जाएगा। इसलिए उन भारत के साथ जब उनकी दाल नहीं गली तो फिर उन्होंने नेपाल को समझाना शुरू किया और केपी शर्मा ओली सामने से लड़ने चले आए और उन्होंने अपना इस ऐतिहासिक जो उनका नक्शा था उसको ही संशोधित कर डाला। परिणाम ये निकला कि नेपाल के अंदर उनकी सरकार पर खतरा आ गया, नेपाल की जनता पूर्ण रूप से उनके विरोध चली गई। क्यों? क्योंकि नेपाल की जनता किसी भी कॉस्ट पर भारत के साथ संबंध खराब करना नहीं चाहती, क्योंकि भारत के साथ उनकी रोटी बेटी के संबंध हैं और बहुत पुराना जन्म जन्मांतर का नाता है। इसलिए वो वहाँ की जनता जब उनसे नाखुश दिखाई दी तो अभी केपी शर्मा ओली चूंकि चुनाव में जाने वाले हैं, इसलिए बीबीसी को उन्होंने जो एक इंटरव्यू दिया उसके साथ ही उन्होंने कहा कि भारत हमारा बड़ा भाई है और भारत के साथ हमारे अच्छे संबंध होने चाहिए। मैं पूरी कोशिश कर रहा हूं कि भारत के साथ बहुत अच्छे संबंध बना दिए जाएं। और साथ में उन्होंने कहा कि चिली और अर्जेंटीना में आपस में विवाद नहीं होता, जबकि दोनों की एक, दोनों बिल्कुल पड़ोसी हैं। ये इलस्ट्रेशन दिया, लेकिन केपी शर्मा ओली ये भूल गए कि उन्होंने भारत विरुद्ध, भारत के विरुद्ध ही ये सब कुछ स्वांग रचा था और अब जब जनता उनको बाइकआउट करने के लिए खड़ी हुई है तो उनको अब भारत इस समय याद आया। उन्होंने बड़ी तारीफ करते हुए भारत सरकार को बताया, भारत सरकार के लिए कहा कि 21 लाख कोविड की डोजेज भारत से हमको प्राप्त हुई, इससे नेपाल के लोगों को वैक्सीनेशन किया जा सका। लेकिन वो अपने हृदय की बात रोक कैसे पाते, इसलिए उन्होंने साथ में ये भी कहा कि भाई 19 लाख डोजेस हमें चाइना के साथ भी मिली और हमारे चाइना के साथ भी बहुत अच्छे संबंध हैं, जबकि नेपाल ने कम्युनिस्ट शासन से पहले कभी भी चाइना के साथ अच्छे संबंध हैं ऐसा कभी क्लेम नहीं किया। लेकिन हिंदुस्तान के बगैर वहाँ सरकार नहीं बन सकती, क्योंकि जन भावना, हिंदू भावना हिंदुस्तान के साथ है। किंतु कम्युनिस्ट सरकार जो इस समय पेड हो चुकी है चाइना के हाथों में, वो कम्युनिस्ट सरकार क्या न करे तो उनका दर्द चाइना के रूप में भड़क ही जाता है, किंतु भारत का साथ कैसे छोड़ें। तो इस समय केपी शर्मा ओली जिस प्रकार नतमस्तक हुए हैं मोदी सरकार के सामने, वो लगता है नहीं है ऐसा कि कम्युनिस्ट कभी इस प्रकार झुकेंगे। और लेकिन कम्युनिस्टों में आपस में ही फूट इस समय पड़ी हुई है और वो तो सब जगह पड़ी हुई है। भारत में भी कम्युनिस्टों में किस प्रकार की फूट पड़ी हुई है ये हमको दिखाई देता है और नेपाल में भी वैसी ही फूट पड़ी हुई है। और या फिर कम्युनिस्ट अगर इकट्ठे रहेंगे तो वो बिना हत्याकांड के इकट्ठे नहीं रह सकते, जैसा वो चाइना में करते हैं कि वो बिना हत्याकांड के इकट्ठे नहीं हो सकते या बिना हत्याकांड के लाखों लोगों की हत्या के बगैर उनके यहाँ सक्सेसर, सक्सेशन नहीं हो, हो पाता। यही कारण है कि हिंदुस्तान में और नेपाल में वो सक्सेशन वैसा नहीं हो सकता, तो उनका बंटवारा होकर कई एक पार्टियां बन जाती हैं। उनके बीच में लगातार डिस्प्यूट चलता है, क्योंकि उनमें से किसी का भी इंटेंशन देश का हित करना नहीं होता, उनका सबका इंटेंशन खुद का हित करना होता है और खुद को साम्राज्यवादी घोषित करना होता है, साम्राज्यवादी परंपरा को बढ़ा के बढ़ाना होता है। यही कारण है कि केपी शर्मा ओली ने जो बयान दिया है, हालांकि मैं मानता हूं कि एक अच्छा शुभ बयान है, लेकिन अच्छे इंटेंशन के साथ दिया गया बयान ही अच्छा माना जाता है, जिसके मन में खोट हो उसका बयान अच्छा नहीं माना जाता। इसके साथ ही ये भी पता लगता है कि नेपाल की जनता को मोहित करने के लिए इस समय केपी शर्मा ओली इस तरह के बयान दे रहे हैं। बॉर्डर डिस्प्यूट को लेकर उन्होंने कहा कि हम बहुत जल्दी भारत के साथ बॉर्डर डिस्प्यूट सॉल्व कर लेंगे, जबकि भारत के साथ नेपाल का कोई बॉर्डर डिस्प्यूट है ही नहीं। ये केवल उनके मन की कल्पना है जिसमें उन्होंने पार्लियामेंट से अपना नक्शा चेंज कर दिया और नक्शा चेंज करके हजारों सालों का नक्शा चेंज करके और क्लेम कर दिया कि ये लैंड हमारी है, क्योंकि वहाँ से लिपुलेख मार्ग से कैलाश मानसरोवर का यात्रा खुलती है। इसलिए नेपाल के जो लोग भारत में आते जाते हैं या भारत के साथ मिले हुए हैं और भारत के साथ अच्छे संबंध चाहते हैं, मुझे लगता है उनको निश्चित रूप से ये समझ में आएगा कि आखिर केपी शर्मा ओली के इस समय सुर क्यों बदले हुए हैं। कहीं चुनाव तो नहीं है, और चुनाव है तो इस तरह का बयान क्या नेपाल की जनता इतनी भोली है कि उसको बरगलाया जा सके और चुनाव के पर्पस से इस्तेमाल किया जा सके और फिर सरकार बनाकर उसी रास्ते पर चीन की तरफ चला चला जाए और भारत विरुद्ध गतिविधियां नेपाल में हों और नेपाल की भूमि का इस्तेमाल टेररिज्म बढ़ाने के लिए, भारत में इलीगल इमिग्रेशन के लिए और भारत को डिस्टर्ब करने के लिए किया जाए। अगर भारत सुरक्षित नहीं होगा तो नेपाल कभी सुरक्षित नहीं हो सकता। ये एक वेल प्रूव्ड फार्मूला है। लेकिन केपी शर्मा ओली के और उनकी पार्टी के लोग भारत को असुरक्षित देखना चाहते हैं, क्योंकि कम्युनिस्ट फिलॉसफी केवल चीन को सुरक्षित देखना चाहती है, वहीं से उनका भरण पोषण होता है और वहीं से उनका पालन पोषण भी होता है। इसलिए मुझे लगता है कि जो केपी शर्मा ओली का बयान आया है और केपी शर्मा ओली जिस प्रकार से मोदी सरकार से इंटरेक्शन की बात कर रहे हैं, दोस्ती की बात कर रहे हैं, रिजॉल्व करने की बात कर रहे हैं और ये कह रहे हैं कि भारत बड़ा भाई है और कभी उसका रोल ख़त्म नहीं हो सकता, हमें भारत के साथ अच्छे संबंध बनाने ही होंगे क्योंकि बिना भारत के नेपाल का भला नहीं हो सकता। ये सब मुझे लगता है कपोल कल्पना है और अब नेपाल की जनता को ये विचार करना ही होगा कि क्या कम्युनिस्टों की सरकार वहाँ पर रिपीट करनी है जो भारत विरोधी गतिविधियाँ चलाएं और चीन की गोद में जाकर बैठ जाएं और भारत से कहें कि ये ज़मीन हमारी है और चीन को अपनी ज़मीन फ्री में बांटते घूमें, देश का नुकसान करते घूमें। मुझे लगता है कि नेपाल की जो पैट्रियोटिक जनता है वो अब की बार किसी भी प्रकार से कम्युनिस्टों को स्वीकार नहीं करेगी, क्योंकि धर्म, संस्कृति और स्वभाव चीन से नहीं मिलता, जबकि कम्युनिस्ट इस बात पर तुले हुए हैं कि वो चीन के साथ कैसे संबंध बना लें और स्वभाव और, और जो व्यक्तित्व है वो भारत के साथ मिलता है, इसलिए भारत का अहित नेपाल की जनता कभी नहीं चाहेगी। Thank you very much.